जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनी लाडलो लाडली, स्वागत है आप सभी का आपका अपनी YouTube channel commando academy पर। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली आप में से कई बच्चों को नहीं पता होगा, जो ssc gd 2022 वाला जिन बच्चों ने पेपर दिया था उन सब के लिए एक शानदार सी न्यूज आई है। जिन्होंने जो फाइनल मेरिट में रह गए हैं उनके लिए, या जो फिजिकल टेस्ट के समय रह गए हैं कट ऑफ में, उन सभी के लिए बहुत ही प्यारी सी न्यूज है। न्यूज क्या है मैं आपको बता देता हूँ लाडलो, ये आपको एसएससी ऑफिशियल साइट है उस पर भी मिल जाएगा, और जो सीआरपीएफ की साइड है उस पर भी मिल जाएगा। सीआरपीएफ की जो रिक्रूटमेंट वाली साइड है उस पर जब आप जाओगे तो उस पर भी आपको नोटिस मिल जाएगा। इसमें लिखा हुआ क्या है देखो ध्यान से, the PST PET event of CTGD examination 2022 in CSF and Assam Rifle for the remaining 1701 candidate is schedule 1/11/2023। यानी इन बच्चों की वापस से फिजिकल टेस्ट होगा और होगा मेडिकल वेडिकल सब। कितने पोस्ट के लिए? 1701 कैंडिडेट, ठीक है। रिमाइनिंग 1701 कैंडिडेट इज शेड्यूल, और कब होगा ये? 1 नवंबर 2011 को इसको शेड्यूल किया गया है। और the e admit card for link, ये जो एडमिट कार्ड है ये आएंगे सीआरपीएफ, जो सीआरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट है www.crpfonline. आपके नोटिस आएंगे। और पीएसटी दोनों टेस्ट होंगे, और अगर आप उसको क्लियर कर जाते हो और फिर आपका मेडिकल भी होगा वो भी आप क्लियर कर जाते हो तो आपको फाइनल सिलेक्शन मिल जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है जो बच्चे एक दो नंबर से रह गए थे। अब काफ़ी बच्चों के मन में ये भी होता होगा कि सर हमारा नाम आएगा, किसका नाम आएगा। अब देखिए इसमें 1701 बुलाया जाता है या 1701 पोस्ट पर बुलाया जाता है, ये तो जब एडमिट कार्ड तभी पता चलेगा। अभी के अनुसार ऐसा लगता है कि टोटल 1701 कैंडिडेट को मौका मिलेगा फिजिकल, तो इन सभी फाइनल ज्वाइनिंग हो जाएगी? नहीं, इनमें से कुछ बच्चे फिजिकल में फेल भी हो जाएंगे, बच्चे पहुंच भी नहीं पाएंगे, और कुछ बच्चे मेडिकल में फेल हो जाएंगे, जो बचेंगे उनको फाइनल ज्वाइनिंग दे, ठीक है, कट ऑफ आधार पे। तो ये किस लिए हो रहा है? ये कई पोस्ट खाली रह गई है, तो जो पोस्ट खाली रह गई है उनके लिए वापस से फिर से फिजिकल टेस्ट हो रहा है। एसएससी में ऐसा होता है, ठीक है। और ssc gd 2023 के लिए भी सुन लीजिए लाड दो, जो 23-24 वाली है ना, इसके भी बहुत सारे चांस है कि ये एग्जाम आपका जनवरी में हो जाए, तो इसलिए तैयारी थोड़ी जबरदस्त रखना। मैं देखता हूं अभी भी कई बच्चे नींद में सो रहे हैं, तो जग अब ज्यादा सोने का समय नहीं, ठीक है। जय हिंद, जय भारत लाडलो।